दोस्तों, अडानी जी का नाम बेशक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने संसद में एक दफा भी, एक बार भी ना लिया हो, मगर अडानी जी का नाम अब सुप्रीम कोर्ट में जरूर गूंजेगा, क्योंकि अडानी समूह के खिलाफ आई हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में जो खुलासे हुए हैं उसने पूरे देश को चौंका कर रख दिया है। दोस्तों, ये जो मामला है सुप्रीम कोर्ट पहुँचा है और सुप्रीम कोर्ट इस मामले पर सुनवाई करने के लिए भी तैयार हो गया है। पूरी खबर क्या है इस वीडियो में आपको बताएँगे। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation. दोस्तों, अडानी समूह के खिलाफ एक रिपोर्ट आई और कारोबारी जगत से लेकर राजनीतिक जगत तक, राजनीतिक जगत से लेकर आप बात कर लीजिए मीडिया जगत तक, मीडिया जगत तक से लेकर दूसरे जगत तक, हर तरफ इस रिपोर्ट की चर्चा जो है वो जारी है, अभी भी जारी है। अभी भी इस मामले को संसद में उठाने की जो मांग है वो विपक्ष बार-बार कर रहा है और अपनी उस मांग को बार-बार दोहरा भी रहा है, मगर विपक्ष की जो मांग है उसको दरकिनार करते हुए संसद में इस मामले पर चर्चा नहीं हो रही है। लेकिन आज संसद में इस मामले पर चर्चा हो रही है कि नहीं हो रही है, इस मामले पर हम चर्चा नहीं करेंगे दोस्तों। सुप्रीम कोर्ट में इस मामले को किस तरीके से उठाया जाने वाला है इस बात पर हम चर्चा करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में इस मामले पर जल्द ही सुनवाई होने वाली है दोस्तों। जी हाँ, इस वक्त आपको स्क्रीन पर मैं सत्य हिंदी की खबर दिखा रही हूँ। यह खबर कहती है कि सुप्रीम कोर्ट में 10 फरवरी यानी शुक्रवार को अडानी मामले पर सुनवाई करने के लिए सुप्रीम कोर्ट राजी हो गया है। जी हाँ, सुप्रीम कोर्ट में यह मामला जो है उठाया गया था और इस मामले पर बेंच की तरफ से ये कहा गया है, सहमति व्यक्त की गई है कि जल्द ही इस पूरे मामले की सुनवाई जो है वो की जाएगी। लाइव लॉ की खबर का हवाला देते हुए दोस्तों सत्य हिंदी की खबर ने लिखा है कि वकील विशाल तिवारी ने इस संबंध में सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की। वकील विशाल तिवारी जिनका नाम है, उन्होंने याचिका दायर की है और उनकी इस याचिका में, उनकी इस पीआईएल में क्या मांग है दोस्तों वो आपको बता दें तो उनकी मांग है कि अदालत की निगरानी में हिंडनबर्ग रिपोर्ट में लगाए गए आरोपों की जाँच हो। यानी हिंडनबर्ग रिसर्च फर्म ने जो रिपोर्ट जारी की और जिस रिपोर्ट में अडानी समूह पर गंभीर आरोप लगे, आगे बताऊँगी क्या गंभीर आरोप लगे थे, वो तमाम गंभीर आरोप किस तरीके से लगाए गए हैं और उससे अडानी समूह किस तरीके से किनारा कर रहा है दोस्तों, इन आरोपों की जाँच होनी चाहिए, ऐसी मांग इस पूरी पीआईएल में की गई है और सुप्रीम कोर्ट इस पूरे मामले पर सुनवाई करने के लिए राजी भी हो गया है। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट की तरफ से यह अडानी ग्रुप को झटका देने वाली खबर है। देखिए, आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगी दोस्तों कि सुप्रीम कोर्ट में यानी मामले को लेकर, दोनों मामले को लेकर ये जो मिलाकर लगभग देखिए दो पीआईएल दाखिल अभी तक हो चुकी है। हालाँकि इससे पहले वकील एम एल शर्मा की याचिका जो है उस पर सुप्रीम कोर्ट कल 10 फरवरी को हिंडनबर्ग रिपोर्ट को लेकर सुनवाई करने वाला था। यानी इससे पहले एक और पीआईएल दाखिल हुई थी, उस पर भी 10 फरवरी को ही सुनवाई होने वाली थी। ऐसे में वकील एम एल शर्मा का जो जो याचिका थी दोस्तों, उसमें ये कहना था कि हिंडनबर्ग रिपोर्ट से देश की छवि तार तार हो गई है। शर्मा जी की मांग थी कि शॉर्ट सेलिंग पर रोक लगाई जाए, ये एक फ्रॉड है, हिंडनबर्ग के खिलाफ जाँच के आदेश दिए जाने चाहिए, ऐसी पीआईएल जो है वो सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की गई। अब इसके जरिए मार्केट को बनावटी तौर पर गिराया जाता है, ऐसा भी उन्होंने आरोप लगाया। अब क्योंकि देखिए वकील विशाल तिवारी ने चीफ जस्टिस की बेंच के सामने अपनी याचिका का जिक्र करते हुए एमएल शर्मा की याचिका पर जिक्र किया है। उन्होंने बताया कि चीफ जस्टिस की बेंच 10 फरवरी को उस याचिका पर सुनवाई करेगी, इसलिए उनकी याचिका पर भी उसी के साथ सुनवाई की जाए। इस पर चीफ जस्टिस ने दोनों याचिकाओं को 10 फरवरी को सुनने का निर्देश दिया है। दोस्तों ये ये बात देखिए आपकी जानकारी में होगी कि इससे पहले कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने भरे सदन में कैसे अडानी का मुद्दा उठाया था। दोस्तों अभी तक कहा यह जा रहा था कि अडानी मामले पर शायद ही विपक्ष की तरफ से कुछ बोला जाए, क्योंकि चर्चा करने दी नहीं जा रही। चर्चा करने के लिए ना करने के लिए कहीं ना कहीं सदन की तरफ से बोला जा रहा है कि चर्चा इस पूरे मामले पर नहीं करेंगे। तो राहुल गांधी ने जब अडानी मुद्दे पर सवाल उठाया दोस्तों, तमाम तरीके की जो बातें हैं उन्होंने सदन के सामने रखी, तमाम सवाल जो है उन्होंने उठाए राहुल गांधी ने, और उन तमाम सवालों का जवाब पीएम नरेंद्र मोदी जी नहीं दे पाए। दोस्तों राहुल गांधी ने भरे सदन में अडानी जी का मुद्दा उठाया और पीएम नरेंद्र मोदी जी से कुछ सवाल भी किए थे, पर अब जब पीएम मोदी जी के संसद में स्पीच का वक्त आया तो उनके पिटारे से जवाब के तौर पर कुछ निकला ही नहीं। उनका जो बोरा था उस बोरे में से स्क्रिप्ट का एक भी पन्ना नहीं निकला जिस पर अडानी जी का नाम लिखा हो। देखिए बताया तो ये भी जा रहा है कि पीएम नरेंद्र मोदी जी से जो सवाल राहुल गांधी ने पूछे, कांग्रेस प्रवक्ता जयराम रमेश का कहना है कि अडानी मुद्दे पर सांसद राहुल गांधी के 18 टिप्पणियों को, उन 18 सवालों को तकरीबन जिनमें सवाल भी कई किए गए थे, उन तमाम 18 टिप्पणियों को लोकसभा की कार्यवाही से हटा दिया गया है। सत्य हिंदी की जो खबर इस वक्त आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों, वो खबर कहती है कि जयराम रमेश के मुताबिक राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को संबोधित जितने भी सवाल किए थे उन्हें हटा दिया गया है। आपको ये बात अच्छी तरीके से मालूम होंगी होगी दोस्तों कि अडानी मुद्दा इस वक्त किस तरीके से गरमाया हुआ है और उस पूरे मामले पर चर्चा करने के लिए विपक्ष किस कदर दबाव बना रहा है। लेकिन राहुल गांधी उस पूरे मुद्दे पर चर्चा भी करने की मांग करते हैं, सवाल भी उठाते हैं और अंत में होता यह है कि उनके तमाम सवालों को हटा दिया जाता है। जितने सवाल उन्होंने पूछे उन सवालों में कौन-कौन से सवाल, 2014 से पहले अडानी मोदी जी के संबंधों का क्या हाल था, उनके संबंधों पर राहुल गांधी ने सवाल पूछा, उसे भी पूरी तरीके से हटा दिया गया। राहुल राहुल गांधी ने जाँच एजेंसियों के दुरुपयोग की बात कही थी, विदेशी दौरों की बात कही थी, उसे भी रिकॉर्ड से हटा दिया गया। दोस्तों देखिए जिस वक्त राहुल गांधी बयान दे रहे थे, उस वक्त जितने भी बीजेपी के सांसद थे उनकी तरफ से ये कहा जा रहा था कि आप कुछ भी करके देखिए, ये जो पूरी बात कह रहे हैं राहुल गांधी, जो कह रहे हैं स्पीकर साहब आपसे निवेदन है कि उन तमाम बातों को, उन तमाम सवालों को रिकॉर्ड में नहीं रखा जाना चाहिए, रिकॉर्ड से उसको हटा देना चाहिए। बाद में मालूम चलता है कि सच में रिकॉर्ड से हटा दिया गया है और इसका लिंक क्या है दोस्तों ये आप भली भांति जानते हैं। क्या बोलने पर हटाया गया या खुद से हटा दिया गया? क्योंकि अगर जयराम रमेश की माने तो अभी तक इस पूरे मामले पर किसी तरीके की कोई प्रतिक्रिया संसद की तरफ से आई नहीं है कि आखिर उन 18 टिप्पणियों को हटा क्यों दिया गया। लोकसभा की कार्यवाही से राहुल गांधी आ, आ, की 18 टिप्पणियों को किस तरीके से हटा दिया गया, इन तमाम चीजों पर अभी तक सदन की तरफ से कोई बयान जो है, कोई सफाई जो है वो जारी नहीं की गई है दोस्तों। हालाँकि देखिए इन टिप्पणियों को हटाने की वजह बिल्कुल नहीं बताई गई, लेकिन बड़े अचंभे की बात है कि पीएम नरेंद्र मोदी जी ने राहुल गांधी जी की टिप्पणियों का जवाब भी नहीं दिया और इन टिप्पणियों को हटा भी दिया गया। आखिर क्यों हटाया गया, इस बात का जवाब तो इस, आ, हम भी तलाश रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं। देखिए पीएम मोदी की स्पीच तकरीबन डेढ़ घंटे से कुछ ही कम थी दोस्तों। अगर मैं एग्जैक्ट ड्यूरेशन की बात करूं तो एक घंटे 27 मिनट कुछ सेकंड की उनकी पूरी स्पीच थी। बहुत ज्यादा हैरानी हुई उनकी स्पीच देखकर कि शुरू से लेकर एंड तक लोग वेट करते रहे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी अडानी मुद्दे पर कुछ तो बोलेंगे, अडानी जी का नाम ही बोल दें, अडानी जी के नाम के अक्षर का पहला जिक्र ही कर दे पहले शब्द का, तो वो भी नहीं किया पीएम नरेंद्र मोदी जी ने। इतनी बड़ी स्पीच के दौरान मोदी जी ने एक बार भी अडानी का नाम नहीं लिया, जबकि ये बात आप भी जानते हैं दोस्तों कि आखिर अडानी पर लगे आरोपों की वजह से देश में इस समूह की चर्चा किस कदर जोरों पर है, लोगों को डर किस बात का लग रहा है, लोगों को अभी भी डर लग रहा है। देखिए बेशक सरकार की तरफ से सफाई आ गई हो, उन तमाम कंपनियों की तरफ से सफाई आ गई हो, लेकिन फिर भी लोगों में एक डर बरकरार है कि अडानी जी पर लगे आरोप, अडानी समूह पर लगे आरोपों की वजह से कहीं उन सरकारी कंपनियों में लगाया हमारा पैसा ना डूब जाए जो सरकार के अंतर्गत कंपनियां आती हैं। चाहे फिर आप बात कर लीजिए एलआईसी की, फिर बात कर लीजिए एसबीआई की। वो अलग बात है कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने इससे पहले कहा था दोस्तों कि एलआईसी और एसबीआई को लेकर आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। अब अमेरिका की जानी मानी निवेश शोध फर्म हिंडनबर्ग रिसर्च कंपनी ने क्या आरोप लगाए थे वो भी आपको ये जानकारी में होना चाहिए। हो सकता है इतना समय हो गया है, हम पूरी तरीके से डिफाइन करके आपको एक एक चीज नहीं बता रहे हैं कि क्या आरोप लगाया, तो आपको बता देते हैं, याद दिला देते हैं दोस्तों आपको। देखिए, अडानी समूह पर स्टॉक बाजार में हेरफेर करने का सनसनीखेज आरोप लगाया गया था इस रिपोर्ट में। अडानी ग्रुप पर लगे आरोप जो है वो थोड़े आपको याद दिलाएं दोस्तों, तो हिंडनबर्ग रिपोर्ट में कहा गया कि अडानी समूह एक स्टॉक में खुलेआम हेरफेर करने और अकाउंट की धोखाधड़ी में शामिल था। हिंडनबर्ग अमेरिका आधारित अमेरिका आधारित निवेश रिसर्च फर्म है जो कि एक्टिविस्ट शॉर्ट सेलिंग में एक्सपर्ट है। रिसर्च फर्म ने कहा कि उसकी दो साल की जांच में यह पता चला है कि अडानी समूह दशकों से सत्रह दशमलव आठ ट्रिलियन, माफ कीजिएगा, सत्रह दशमलव आठ ट्रिलियन यानी 218 बिलियन अमेरिकी डॉलर के स्टॉक के हेरफेर और अकाउंटिंग की धोखाधड़ी में शामिल था। ये सारे कारण है दोस्तों कि अडानी समूह पर लगे इन आरोपों पर मोदी जी से जवाब की उम्मीद की जा रही थी, क्योंकि मोदी जी और अडानी जी अपनी गहरी दोस्ती को लेकर हमेशा चर्चा में रहे हैं। तो सबने ये सोचा कि शायद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के मुंह से कोई एक शब्द तो निकल जाए भैया, कोई एक शब्द तो निकल जाए कि अभी इस वक्त धोखाधड़ी का आरोप लगा है, हम ये बोलना चाहेंगे अडानी जी पर। नहीं बोला कुछ भी, बचकर निकल गए। उनका कहना है कि ये तो राष्ट्रव्यापी मुद्दा ही नहीं है, लोगों का पैसा डूब जाए, लोगों का जो घर बार है उसके लगाए गए पैसे एलआईसी में से लेकर एसबीआई तक में डूब जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो मुद्दा ही नहीं है, राष्ट्रीय मुद्दा थोड़ी ना है, तो क्यों चर्चा करेंगे। इसलिए मोदी जी से उम्मीद तो की जा रही थी, पर उम्मीद पर खरे नहीं उतरे। कम से कम अडानी जी का नाम ले लेंगे या ले लेते तो ऐसा लगता कि हाँ भाई जनता के बारे में सोचते हैं, पर दोस्ती गहरी प्रतीत होने का आभास हो रहा है दोस्तों। दोस्ती गहरी तो है। देखिए, फिलहाल अगर इस मामले की बात करूं तो मामला जो है सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुका है। मामले में हिंडनबर्ग के तमाम आरोपों की जांच करने की बात कही गई है। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इस मामले में क्या एक्शन लिया जाता है इस बात का इंतजार हो रहा है। हालांकि सवाल तो अब भी बरकरार है कि अडानी ग्रुप पर लगे तमाम आरोपों पर पीएम नरेंद्र मोदी ने अब तक कुछ भी क्यों नहीं बोला। साथ ही अगर सुप्रीम कोर्ट की ओर से अगर कोई एक्शन लिया जाता है तो क्या हमारे देश की मोदी सरकार तब कुछ बोलेगी या फिर तब भी मौन धारण कर लिया जाएगा। वैसे भी हमारे देश के सत्ताधीन पार्टी के जो मुखिया हैं, आ, कौन है मुखिया, किनके नेतृत्व में भाजपा चल रही है दोस्तों, उनको मौनी बाबा तो बता ही दिया गया है। फिलहाल तो देखिए इस सवाल का इंतजार किया जा रहा है कि मौनी बाबा के मुंह से या फिर आ, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से क्या एक्शन लिया जाता है, मौनी बाबा के मुंह से इस पर कुछ बोला जाता है कि नहीं, इस बात का भी इंतजार किया जा रहा है। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।